आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में जिस वीडियो में हम बात करेंगे Finance Needs Blog के बारे में ये एक आइडिया मैं सेर करूँगा कि कैसे आप Finance Needs पे ब्लोग बना सकते हैं और Finance Needs के और सारे आइडिया फाइंड कर सकते हैं आज की इस वीडियो में एक पूरा प्रोसेस के बारे में मैं बात करूँगा कि कैसे आप Finance related Micro Needs फाइंड कर सकते हैं और उसके ऊपर आपको कैसे keyword research करना है और उसके बाद similar method का यूज करके और बहुत सारे leases कैसे find कर सकते हैं इस वीडियो में हम जानेंगे अगर इस वीडियो में बने रहोगे ना तो लाश्ट में मैं आपको keyword और top pages के data दूँगा जो की paid href के plans लिया गया रहेगा इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल पर अगर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देजिए आखिर finance नीच में यह होता है कि अच्छे income का scope होता है आपको लाखों में traffic लाने की कोई भी जरूरत नहीं अगर आपके पास 1000 भी traffic है ना तो उसमें अच्छा कासा income बन जाएगा और हमेशा आपको जो लोग काम करते हैं उसी नीचस में नहीं काम करना है बहुत लोग finance का नाम सुनके ही डर के उसमें काम करना नहीं चाते हैं तो वही डर आज इस वीडियो में मैं मिटाने वाला कि कैसी आप छोटे से चोटे कीवर्ड करके उसके ब्लॉग बना सकते हो तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले तो जानेगे की नीचस फाइंदि का प्रोसेस क्या है उसके पहले एक concept स मिलते हैं कोई भी काम हम फल की प्राप्ति के लिए ही करते हैं अगर हम ब्लॉग बनाते हैं तो किस लिए बनाते हैं ताकि हमें पैसे मिले तो इसका एक प्रोपर प्रोसेस है सिर्फ फाइनेंस पे ब्लॉग बनाके ही आप पैसे नहीं कमा सकते हो क्योंकि बहुत ज़्याद तो उसके plant निकलेंगे अगर Hम seeds नहीं पता है कि कि किस चीज का ऐगा तो plant आएगा तभी पता चलेगा तो वह plant देखो या तो अब finance के term में बात कर लेते हैं finance के क्या क्याplants हो top या तो development हो सकता है saving हो सकता है insurance हो सकता है Loan हो सकता है Investing हो सकता है Money Management हो सकता है और बहुत सारे इसमें हो सकते इसके sub categories हो सकते है तो इसको find करने का simple तरीका है कि आप Google यूज करो Google में जाके कोई भी category है ना उसका सीधे लिखो finance sub category कोई भी main niche है ना उसके आगे sub categories लिख दोगे तो बहुत सारे यहां categories मिल जाएगा उसके बाद Google में देखके आप उसके बहुत सारे categories find कर सकते sub category find कर सकते images में भी जाकर देखोगे तो image में भी representation होता है कि इसके कौन-कौन से sub categories है तो इस हिसाब से आप टेक पे भी apply कर सकते हो gaming पे भी apply कर सकते हो news पे मतलब जितने भी बरे news है ना उसके sub category जैसे find कर सकते हो इसको क्या करना है आप find करके listeners कर लेना है जैसे कि मैंने ये list किया हुआ जैसे finance का ये उसी परकार से एक sub category Choose करोंगे ना तो उसके अंदर भी बहुत चीज होते हैं जैसे loan के अंदर क्या होता है hom loan होगा car loan होगा personal loan होगा education meme होगा business loan होगा तो अब इसमें क्या करना है इसमें भी आप एक चूज करना है माइक्रो नीज फाइंडिंग का यहीं कंसेप्ट होता है कि आपको डीपली जाते रहना है एक चीज पकर करके उसमें भी एक चीज पकरके और आप डीप जाओ तो देखो यहाँ पे हमारा मेन कीवर्ड जो सीड है वो डन हो चुका है कि कारलोन है देखो अब हमें एक और चासजर के अंदर मोबाइल कौन सा है तो यहाँ पर जो अंदर कीवर्ड है ना यह इंपोर्टेंट टर्म से इसके साथ मोबाइल फोन अंडर करेंगे तो यह सारी चीज आ जाएगी इसको मैं दिखा देता हूं यह कुपर आप जैसे देखो मोबाइल फोन यहां पर मैं डा होगे अगर आप बैंक में तो आप सोचो कि क्या क्या जरूरत परेगा उसी से रिलेटेर हम इंपोर्टेंट टर्म स्पाइंड करेंगे बैंक में जाते ही आपको या तो आईटियर मालेंगे इस सेलरी सिलिप मांगेंगे या फिर क्रेडिट स्कोर के उपर लोन दिया जाता और इंपोर्टें टर्म है ट्रेडिट स्को खोक है अब अब इन दोनों को मिला के हम कीवर्ट रिसर्ट करेंगे तो चलते हैं की व्रस्थ प्रफ एंग जाने से पहले हमें जो नीश फाइंड करना उसका फार्मूला है हम कंप्पटीडर साइट को चूझ करेंगे तो कंप् 50-100 इसी के range में होना चाहिए, मतलब कि हमारे capacity में होना चाहिए, अगर 100 है, तब ही हम नए blogger इसको असानी से 6 महिने में कर सकते हैं, और उसका root domain, जो backlink का root domain होता है, वो 100-200 होना चाहिए, अगर इससे जादा है, तो कोई भी नया blogger उसको cover नहीं कर सकता है, simple है, और EMD और PMD domain होना चाहिए, तो इससे और असानी हो जाता है कि हमें need selection में, ठीक है, तो चलिए keyword research पे बात करते हैं, क्या है car loan और credit score, उसके लिए देखो, आपको क्या करना है, Google USA टाइप कर लेना है, और Google USA वाला click कर लेना है, इससे यह होगा कि हमारे USA का result दिखाई देगा, हमारे पास ज क्या करना है, यहां पे आपको एक star लगा लेना है, ठीक है, अब देखो, यह सारे आगए keywords, और one by one आपको यहां पे select कर लेना है, तो ऐसे आपको result मिलने लएगा, लेकिन अब देखो, यहां पे अब हमें क्या करना है, कि authority पता करना है, कि कौन से domain का क्या authority है, अब जैसे द download करके इसमें login करने है, जैसे ही आप login करोगे ना, तो सारे result का यह क्या बना, बताने लेगा, DA, बताने लेगा, अब जैसे देखो, यह keyword डाल देने के बाद, आपको check करना है, इसका authority कितना है, पहले देखो, इस पे एकदम लखीर की तरह नहीं मान लेना है, कि यहीं है, वो आपके depend करता है, लेकिन मैं suggest कर रहा हूं कि आप 20 के नीचे वाले ही choose करो, वैसे 30 के नीचे भी जो थोरा experience हो, वो choose कर सकते हैं, अब देखो, यहाँ पे 17 DA है, तो इसको क्या करनेंगे, एक नए window में open करने के बाद, इसके home page को चले जाएंगे, उसके बाद, आपको और site देखनी है, जिसका DA कम हो, देखो, इसका 25 है, इसको भी एक बार check करने थे हैं, ठीक है, उस हिसाब से आपको सारे site का checking करना है, उसके बाद, देखो, keyword research में और क्रेडिट score था, अब इसके बीच में यहाँ आओगे, तो देखो, एक with with करके भी आ रहा है, तो देखो, keyword मिल गया, bad credit score, तो ऐसे ही आपको और भी keyword research करके DA वेगरा देख लेना है, जिसके कम DA है, साइट के वो open करके उसको check करना है, तो देखो, इसमें कोई site ऐसा नहीं है, जिसका कम हो, credit score है, तो जैसे 1, 2, 3 भी करके कर सकते हो, देखो, यह इतने सारे keyword आपको मिलेंगे, तो सब पे आपको check कर लेना है one by one, ठीक है, और उसके बाद देखो, यह five पे इतने सारे keyword है, six पे देखो, कितने सारे keyword है, seven पे देखो, सब पे आप check करके, सब पे आप post भी लिख सकते हो, तो देखो, आज थोरा मोजबार सही से काम नहीं कर रहा है, आपको अपना test कर लेना है, ठ इसके बाद क्या करना है, जो मैंने site जैसे 17 निकाना, सबसे पहले इसका मैं post check कर लेता हूं, कि इस पे कितना post है, site map मैं check करूंगा, तो इस पे पता चलिएगा, कि इसका total post कितना है, अब देखो, post वाले site map में जाते है, तो देखो, यहाँ पर बता देगा, इसमें total कितना ह इस मतलब हमारे range में है, और एक लोग बहुत गलती करते हैं, सिर्फ post देखके छोड़ देते हैं, आपको page भी देखना है, बहुत बार post page में भी किया गया रहता है, तो देखो, यहाँ भी कम है, मिन्स यह हमारे range में हम इसको target कर सकते हैं, अब इसका देख लेते हैं, बैक traffic भी ठीक ठाक है, इस traffic से आप मंतली बहुत अच्छा खासा income कर सकते हो, 500 से 600 डॉलर easily कमा सकते हो, अब देखो, इसके keyword कौन कौन से है, यह सारा keyword मैं है, अपने telegram channel में upload कर दूँगा, वहाँ से download कर लेना, और यह देखो, कितने keywords हैं, यह छोटे-छोटे keywords पे भी काम करके, देखो, सबके CPC आपको अच्छे मिलेंगे, और ऐसे keyword पे काम करोगे, तो आपको कम traffic में भी ज्यादा पैसा मिलेगा, अब बात करते हैं, कि देखो, यह आता है, YM, YL के अंदर, जैसे देखो, Google का guideline है, कि health और finance में आपको export हो, तभी आपको काम करना है, नहीं तो नहीं कर करना है, ठीक है, तो आपको इस हिसाब से site का design करना है, कि आपको लगए कि आप export हो, तो यह site का design ऐसे कर लोगे, आप ठीक है, उसके बाद देखो, यहाँ पे about us page पे आके देखो, इस पे क्या हुआ है, सेम आपको ऐसे ही करना है, जैसे देखो, इन्होंने अपने photo के साथ यह LinkedIn profile attached किया हुआ है, एक ऐसा LinkedIn profile जिस पे आप finance के related आप बना सकते हो, उसको connect कर सकते हो, बाकी सारे ऐसे ही है, सिर्फ उनके बारे में लिखा हुआ है, तो ऐसे आप page बना सकते हो, बहुत सारा, और उसमें आप अपने experience के बारे में लिख सकते हो, Twitter का भी एक लिंक दे सकते ह यहां भी connect कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद यह तो हो गया, इसके बाद देखो आपको क्या करना है, यह sidebar में आपका author का photo होना चाहिए, यह photo जैसे खाली-खाली है आप ऐसा करो कि financial हो, जैसे computer के साथ आप photo डाल सकते हो, कुछ calculation के साथ photo डाल सकते हो, और let's suppose अगर कोई LIC वेगरा में भी काम करता है, तो वो अपना भी detail डाल सकता है कि मैं LIC वेगरा में काम करता हूं, या bank के loan department वेगरा में काम करता है, तो यहां डाल देगा, तो वो उससे और ज्यादा eat में help मिलेगा, क्योंकि वो Google consider करेगा कि expert है, तो इस हिसाब से आपको काम करना है, बाकि आ फर्मूला तो यही है कि authority कम होना चाहिए, article 100 के range में होना चाहिए, root domain भी कम होना चाहिए, और देखो इस domain का नाम, car auto loan करके इस type से domain का नाम था, ठीक है, तो उस type से loan होना चाहिए, अब देखो आप किस type का domain ले सकते हो, देखो यह dot loan rank कर रहा है, तो आप dot loan भी ले सकते हो, ठीक है, नहीं तो dot com dot net dot org भी ले सकते हो, इसकी अलावा देखो जो keyword के list है, top ranking pages थे, और जो भी था वो मैं telegram channel में अभी ही upload करते रहा हूँ, वो जाके join करके आप download कर सकते हो, साथ ही साथ आपको वहाँ पर daily valuable content में मैं provide करता हूँ, help करता हूँ, तो आप telegram channel जरूर से जरू similar method use कर, तो जैसे कि हमने यहाँ पर car loan का बात किया, तो similar method क्या हुआ, जैसे मालो कोई आलू है, बैगल है, तो यह सबजी है, तो और सबजी में क्या हो सकता है, उसी साथ से car loan है, तो मैंने एक पर बात किया, आप home loan में सर्च करो, business loan में सर्च करो, personal loan, education loan, और बहुत सारे loan ह होते हैं, उसमें same type method लगा के आप नीसे find करो, ठीक है, इसके अलावा हमने loan department में गए, आप debt में जाओ, investing के अंदर जाके, और अंदर जाके, ऐसे keyword find करो, और उस पे काम करो, जैसे मैंने बताया है, वैसे काम करोगे, आप आख बंद करके article करो, आपका जरूर rank होगा, और income ह और skill आप अच्छे तरीके से सीखोगे, यह होता है, proper skill सीखना, जैसे मैंने step by step method बटाया है, उसको follow करके आप काम करो, ऐसे काम करना है आपको ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही, इस वीडियो को देखने के लिए thank you so much, अगर अभी तक channel subscribe ने किया है, और लग रहा है कि मैं कुछ value provide कर रहा हूं, तो इस channel को subscribe कर लो, और यह video कैसा लगा, नीचे comment करके आप बता सकते हैं